Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज फिर लेकर आ गई हूँ किचन के बहुत ही यूजफुल tips. किचन में अगर ये छोटी छोटी tips मिल जाए तो हमारा घर का काम बहुत ही आसान हो जाता है और किचन में हमें जो घंटों में मेहनत लगती है वो भी नहीं लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू कर लेते हैं। पहली tips मेरी नेल कटर को लेकर है। घर में देखिए सभी नेल कटर यूज करते हैं। होता क्या है, कुछ दिन बाद ही इसमें जंग खाने लगता है। ये जो जहाँ इसका जॉइंट है यहाँ पर जंग आ जाता है और जब भी हम इससे नेल काटते हैं तो ये टूट जाता है। तो आप क्या करें, इसमें जंग आने से पहले ही थोड़ा सा मशीन का तेल डाल दें, एक दो बूंद तेल डाल दीजिए और इसको ऐसे थोड़ा सा ऊपर नीचे हिला दीजिए। दोनों साइड जहाँ इसका पैच बना हुआ है इस तरफ भी लगा देना है और ऊपर भी। तो हमारा नेल कटर बिल्कुल भी टूटेगा नहीं और लंबे समय तक चलेगा और नेल्स भी बहुत ही आसानी से कट करेगा। जैसे हार्ड हो जाता तो वो हार्डनेस भी इसकी ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से नेल कटर में कर दीजिए और फिर नेल्स आसानी से कटेंगे। तो कैसी लगी ये tips कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस तरह की थालियाँ देखिए हमारे घर में होती हैं, लेकिन इनको आजकल कोई भी यूज़ नहीं करता है। क्रॉकरी वगैरह यूज़ होती है घर में और ये ऐसे ही रखी रहती है। अगर आपके घर में भी रखी है तो आप देखिए इनका किस तरह से यूज़ करें। तो ये मेरे पास है एक बड़ी थाली, बड़ी छोटी सभी साइज़ की घर में होती है। तो ये मैंने बड़ी थाली ली है। आप इसके ऊपर चाहे तो कोई भी जैसे छोला राजमा डाल सकते हैं या फिर मोती डाल सकते हैं। मेरे पॉपकॉर्न के दाने पड़े हुए थे तो मैंने यही डाल लिए। इसी के ऊपर देखें मैंने एक छोटी थाली रख ली है और जो रोज़ डेली में हमारी छोटी छोटी चीज़ें यूज होती है वो इसमें रख लीजिए। तो बहुत ही बढ़िया सा ये एक ऑर्गेनाइज़र बन के तैयार हो जाएगा। किचन में कहीं भी रखिए और छोटी छोटी चीज़ों को यूज कर लीजिए। इस तरह से देखिए आसानी से घूम भी रहा है ये। तो जो डेली में यूज होती है चीज़ें वो आप इसमें रख सकते हैं और थालियों का भी यूज कर सकते हैं। अक्सर जब भी हम दही जमाते हैं तो होता क्या है कि दही में अगर हम तुरंत यूज कर लें तो दही हमारी सही रहती है। अगर एक दो दिन रखे हुए हो जाए तो दही इस मौसम में बहुत जल्दी खट्टी हो जाती है। तो अगर दही खट्टी हो जाए तो हम कपड़े वगैरह में भी बांधते हैं, छलनी में भी रखते हैं, लेकिन फिर भी खट्टापन नहीं जाता है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप क्या करें, देखिए दही ले ली है मैंने और दही को किसी भी बड़े भगोने में या फिर कोई भी बड़ा सा बाउल लेना है। मैंने ये हांडी ली है, दही जमाने की हांडी है ये मेरी। इसी में मैंने दही को डाल लिया और इसमें बहुत सारा पानी भर लेना है। तो मतलब इतना भरना है जितनी हमारी हांडी है उसको फुल भर लीजिए। तो इसमें मैंने फुल पानी भर लिया। भरने के बाद आप इसको ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पे ये हिले डुले ना। तो देखिए इसका पानी बिल्कुल ऊपर आ गया है और दही बिल्कुल नीचे बैठ गई है। तो अब इस पानी को आप निकाल दीजिए धीरे धीरे करके। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं निकाल रही हूँ, इसी तरह से सारा पानी निकल आएगा और दही हमारी बिल्कुल नीचे रह जाएगी। देखिए दही नीचे रह गई है और पानी निकल गया। इसका मतलब है ये खट्टापन जो है सारा पानी में निकल जाएगा। अब आप इस पानी को भी फेंकिए मत, अपने पौधों में डाल दीजिए। पौधे भी बहुत बढ़िया से ग्रो करते हैं इस पानी से। तो देखिए डबल यूज हो जाएगा इसका और हमारी दही भी अब खट्टी नहीं लगेगी।
गर्मियाँ शुरू हो गई है तो देखिए मटकी तो सभी लाते हैं घर में, लेकिन इसको ठंडा कैसे रखा जाए इसके पानी को तो उसी के लिए एक tips देने वाली हूँ। तो जब भी मटका लाए आप इसमें हमेशा अच्छे से इसको धुल लीजिए। नया मटका लाए हैं तो उसको अच्छे से धुल लीजिए। इस तरह से देखिए मैं सिंक में डाल के इसको अच्छे से धुल रही हूँ। तो जो इसकी गंदगी होगी वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी। तीन चार बार इसको इस तरह से ही धुल लेना है। और आजकल हैक चल रहा है कि इसके अंदर नमक डालिए। नम, नमक आप इसके अंदर बिल्कुल भी ना डालें। अगर नमक डालते हैं ना शुरू में तो हमारा जो पानी है वो थोड़ा सा खारा लगता है हमेशा ही। तो इसमें नमक बिल्कुल ना डालें, बस इस तरह से सिंपल धुल लीजिए और इसके अंदर पानी भर लीजिए। दो तीन बार धुलने के बाद जो भी पानी आप फ़िल्टर का, जो भी मोटर वगैरह का पीते हैं वो पानी भर लीजिए और इसको आप रेत लीजिए। रेत में देखिए इस तरह से पानी भर लीजिए, अच्छे से गीला होना चाहिए। इस मटकी को रेत के अंदर रखिए तो यह पानी इतना ठंडा होगा कि आप फ्रिज का पीना भूल जाएँगे। फ्रिज से भी ज़्यादा पानी ठंडा होता है ये और आप हमेशा इसको जब भी भरें, रात में भरें और सुबह इसका पानी यूज़ करें तो पानी बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है रात में भरने से। और इसको और ज़्यादा ठंडा करने के लिए आप क्या करें, कोई भी टॉवल लीजिए, गीला करके इसके ऊपर लपेट दीजिए। अगर बोरी आती है जो, उसको भी लपेट सकते हैं और इसको थोड़ी थोड़ी देर में गीला करते रहे। तो इस तरह से देखिए मटके का पानी बिल्कुल फ्रिज जैसा लगेगा। आप जब भी भरे इसको धुल के भरे, बस इस तरह से पानी का यूज़ कीजिए। जब भी हम देखिए इस तरह की कोई चीज़ बनाते हैं, मैंने बनाई है आज नारियल की चटनी तो ये बड़े बाउल में है तो स्पून देखिए अंदर गिरते जा रहा है। तो कभी-कभी ये दिक्कत आती है तो आप क्या करें, स्पून के ऊपर थोड़ा सा इस तरह से रबड़ बैंड लगा दीजिए। कोई भी छल्ले वगैरह जो होते हैं ना घर में, हम कुकिंग में यूज करते हैं अपने पैकेट वगैरह पर लगाने के लिए, इस तरह से लगा देंगे तो एक जगह ये रुका रहेगा, इसके अंदर गिरेगा नहीं। तो देखिए इस तरह से ये बिल्कुल भी अंदर नहीं जा रहा है। तो जब भी इस तरह की दिक्कत हो आप एक रबड़ बैंड लगाइए और इसका यूज कीजिए। जब भी केले लाते हैं तो देखिए इस तरह से ज़्यादा क्वांटिटी में लाते हैं, लेकिन हम इनको तोड़ते कैसे हैं, इससे क्या होता है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मक्खी मच्छर बैठने लगते हैं। तो हम तोड़ते देखिए इस तरह से, जैसे मैं तोड़ के दिखा रही हूँ इस तरह से तोड़ते तो इसका पार्ट जो है खुला रह जाता है और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे मच्छर आते हैं। तो आप इस तरह बिल्कुल ना तोड़े इसको। आप क्या करें, सीजर की हेल्प से इसको कट करें। जहाँ से इसकी ये बनी हुई है नोड, इस पे यहाँ से कट करेंगे तो केले जो है आराम से निकल जाएंगे और बच्चों को स्कूल वगैरह में भी देते हैं तो ये एकदम फ्रेश भी रहेंगे, कोई गंदगी वगैरह भी इन पे नहीं लगेगी। तो देखिए इस तरह से इसको कट कीजिए हमेशा कैंची से जब भी आप केले को निकालिए। दूसरी टिप भी देखिए फ्रेंड्स, केले को ही लेकर है। क्या होता है, कोई केला ज़्यादा पका होता है, कोई कम, और ये आपस में एक दूसरे से टच होते हैं तो सारे ही केले बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो आप क्या करें, बीच बीच में इस तरह से इनके कोई भी न्यूज़पेपर ले सकते हैं, वाइट पेपर, इस तरह से कट करके सभी के बीच में लगा दीजिए तो केले लंबे समय तक चलेंगे और बहुत जल्दी से ख़राब भी नहीं होंगे। तो देखिए जैसे मैं रख रही हूँ इस तरह से ही रख दीजिए तो केले बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। इस मौसम में क्या होता है कि बच्चे बड़े सभी फ्रूटी पीना बहुत पसंद करते हैं और बच्चे तो क्या करते हैं, फ्रूटी लेते हैं और इधर उधर गिराते हैं, टपकाते हैं, सारे में चिपक चिपक कर देते हैं। तो आप क्या करें, इस तरह से देखिए मैंने फ्रूटी का जो स्ट्रॉ है वो निकाल दिया और इस तरह से इसमें होल में थोड़ा सा गैप दे दिया है। और एक स्टिक लीजिए, आइसक्रीम स्टिक अगर आपके पास है तो ये लीजिए और इसको फंसा कर आप फ्रीज़र में रख दीजिए। तो इससे क्या होगा, देखिए इस तरह से मैंने इसको फ्रीज़र में रखा है और ये जम गई है। जमने के बाद इसको कट करेंगे तो बच्चे बहुत खुश होंगे और आइसक्रीम को आसानी से खा भी पाएंगे। फ्रूटी को तो सब जगह गिराते हैं, आइसक्रीम बैठकर कहीं भी आसानी से खा सकते हैं और बच्चों को ये बहुत पसंद भी आएगी। फ्रूटी की ये टिप्स फ्रेंड्स कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही आसान है इसको जमाना, बस इस तरह से ही स्टिक लगा के इसको जमा दीजिए। नेक्स्ट टिप भी देख लेते हैं। देखिए होता क्या है कि जब भी हम बनाना शेक वगैरह बनाते हैं इस मौसम में तो सभी बनाते हैं और इसमें छोटी छोटी सी गुठलियाँ रह जाती है। तो आप क्या करें, देखिए इस तरह से छोटे छोटे पीस करके ग्राइंडर जार में डालें, एक दो चम्मच दूध डालें। बहुत सारा दूध हमें अभी नहीं डालना है, बस इसको ग्राइंड अच्छे से कर लीजिए। तो इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहेंगी। इस तरह से हम पीसेंगे इसको। अब इसके बाद जब ये पीस जाए फिर आपको जितना दूध इसमें डालना है पूरा डाल लीजिए। एक बार और अच्छे से ग्राइंड कीजिए तो देखिए इसकी गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहेगी। आप अब मैं आपको गिलास में करके दिखाती हूँ। तो आप जब भी बनाएं इसी तरह से milk shake, mango shake, banana shake जो भी बनाते हैं इसी तरह बनाएंगे तो बच्चे बड़े मज़े से पिएंगे। गुठलियाँ आती है तो बच्चे पीना पसंद नहीं करते हैं। इस तरह के फ्रेंड देखिए साबुन के टुकड़े तो सभी के घर में होते हैं, बाथरूम में, किचन में, जो भी साबुन यूज़ करते हैं हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े ज़रूर होते हैं और हम क्या करते हैं इनको ऐसे ही फेंक देते हैं। तो चलिए आज इनको नहीं फेंकेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। तो आप क्या करें, जो हमारी इस तरह की जाली आती है ना, इसमें आलू वगैरह, प्याज, सब्जी, फ्रूट वगैरह जिसमें आते हैं, इस तरह की जाली को रख लीजिए उठाकर और सारे टुकड़े इसके अंदर डाल लीजिए। अगर किचन का साबुन है टूटा हुआ तो वो डाल सकते हैं और ये बाथरूम का जो साबुन है उसको भी इस तरह ले सकते हैं। तो आप इसको देखिए वॉश बेसिन वगैरह साफ़ करने में यूज कर सकते हैं या हाथ पैरों पर भी इसको यूज कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया सा पफ बन के तैयार हो जाएगा और हमारा साबुन भी यूज हो जाएगा। तो आपको ये टिप ज़रूर पसंद आया होगा फ्रेंड्स। अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अब मेरे चैनल पर पहली बार तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो, तो देखिए फ्रेंड्स कितने बढ़िया से ये अच्छे से यूज हो रहा है। आप इसको अपने बाथरूम में रखिए और यूज कीजिए।
अगर घर में देखिए छोटे बच्चे हैं तो आप क्या करें, इस तरह से मुनक्का लीजिए। ये मुनक्का है जो किशमिश होती है उसी की तरह होता है, बस इसमें थोड़े से मोटे से दो बीज निकलते हैं, तो मुनक्के की पहचान यही होती है। तो देखिए मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से दो बीज निकलते हैं एक मुनक्के के अंदर। तो ये मुनक्का लीजिए और आप इसको भिगोकर बच्चों को दीजिए। भिगो कर ही देना है, ऐसे नहीं देना क्योंकि ये बहुत गर्म होता है। दो मुनक्के काफ़ी रहेंगे बच्चों को। अगर चाहे तो आप इसको रात में भिगोइए और सुबह बच्चों को इसे खाने के लिए दे दीजिए। और आप इसको भीगे हुए को दूध में उबाल के भी दे सकते हो, तो बच्चे बहुत जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। जिनकी इम्यूनिटी वीक है वो भी इसको ले सकते हैं, इम्यूनिटी पावर भी बढ़ जाएगी। गर्मियों के मौसम में फ्रेंड्स इस तरह के फ्रूट आते हैं कि सभी की स्मेल फ्रिज के अंदर आ जाती है। तो आप क्या करें, देखिए इस तरह का एक भी आधा नींबू ले लीजिए कट करके और इसमें कुछ लौंग फंसा दीजिए। जैसे मैं फंसा रही हूँ इस तरह से ही फंसा लीजिए और फ्रिज में कहीं पर भी रख दीजिए इस तरह से, और जो भी स्मेल होगी वो सारी गायब हो जाएगी। और फ्रिज में जैसी भी स्मेल है, जो भी फ्रूट की है या किसी और चीज़ की है, तो स्मेल बिल्कुल नहीं रहेगी। ये सारी स्मेल को अपने अंदर खींच लेता है। इस तरह के कंटेनर फ्रेंड देखिए सबके घर में मिल जाते हैं। तो ये मेरी दवाई की शीशी थी, छोटी सी थी तो अच्छी लग रही थी, सोचा इसका क्या बनाया जाए। तो अगर आपके पास भी इस तरह के कोई भी छोटे छोटे कंटेनर है तो उनको ज़रूर यूज कर लिया करें। तो ये मैंने धुल के अच्छे से साफ़ कर लिया, जो स्मेल वगैरह थी वो निकल गई है। तो इसका जो कागज़ है वो मैंने हटा लिया, इस तरह से देखिए हटा रही हूँ मैं, तो अच्छे से हटा लीजिए। अब हम सुई लेंगे और सुई को अच्छे से गैस पे सेक लीजिए, थोड़ी सी गर्म करनी है। अब इसके ढक्कन में हमें इस तरह से छोटे छोटे से होल बना लेने हैं। तो डिज़ाइनर भी बना सकते हैं या आप जैसे मर्ज़ी बना लीजिए, थोड़ा सा डिज़ाइन दे दीजिए। बस इस तरह से गर्म करके बहुत सारे होल बन जाएंगे इसके अंदर। तो देखिए इस तरह से बन गए हैं, जैसे मैंने बनाया इस तरह से बना लीजिए। बनाने के बाद क्या करेंगे, हम बना रहे हैं इसे एक सेकर। तो मैं इसमें नमक भर लूँगी और नमक भरने के बाद देखिए बहुत ही बढ़िया से इसका यूज होगा। महंगे महंगे सेकर लेकर आते हैं और ख़राब हो जाते हैं, तो ये घर में ही फ्री का जुगाड़ बन जाएगा। और देखिए काम भी बहुत बढ़िया करता है। तो देखिए नमक भी आसानी से निकल रहा है। तो देखिए है ना बहुत बढ़िया सा जुगाड़, आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ।
इस तरह के देखिए कंटेनर हमारे घर में आते ही रहते हैं, कभी कुछ लाते हैं या बच्चे कुछ ऑर्डर करते हैं तो काफ़ी इकट्ठे हो जाते हैं। तो चलिए कैसे यूज करें, तो देखिए मैंने ये ले लिया है कंटेनर, इसके साथ ढक्कन भी था तो मैंने इस तरह से इसको निकाल लिया। अब थोड़ा सा चाकू गर्म करके यहाँ पर छोटा सा मैंने इसमें कट लगाया है, अलग नहीं करना है, बस थोड़ा सा कट लगा देना है। कट लगाने के बाद हमारे पास जो भी धागे होते हैं या जो लेडीज ऊन का काम करती है तो आप अपने इसमें ऊन के गोले या थ्रेड जो इस तरह के होते हैं उन्हें रख सकते हैं। इससे हम माला वगैरह बनाते हैं तो इसके अंदर रख दीजिए और देखिए जो हमने होल बनाया था इसमें निकाल दीजिए। तो बार-बार हमें ये लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसी से निकल जाएगा, क्योंकि एक साथ रखते तो ये सब इलझ जाते हैं और हमें बहुत परेशानी हो जाती है इसको निकालने में। तो देखिए इस तरह से इसके अंदर रख लीजिए और तब भी ज़रूरत पड़े, जितना ज़रूरत पड़े आप इसको निकाल लीजिए। तो इसके साथ ही मैंने एक ऊपर कट लगाया है जिसमें आप इसको अटका सकते हैं। तो देखिए इस कंटेनर का आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया सा यूज़ है, ज़रूर आपको ये अच्छा भी लगेगा। जब भी कुछ भी मंगवाते हैं देखिए बाहर से खाना तो सॉस के इस तरह के पाउच तो आते ही हैं और क्या करते हैं, कुछ यूज होते हैं और कुछ तो फेंक देते हैं। तो आप इनको बिल्कुल ना फेंके, उठा के रख ले, जब ज़रूरत हो तो आप इनको यूज़ कर ले। तो देखिए मेरे पास काफ़ी चीज़ें रखी थी, चिली फ्लेक्स रखी है, ओरिगेनो रखी है। तो सॉस का हम कैसे से यूज़ करें, और चीज़ों को तो हम खाने में यूज़ कर लेते हैं लेकिन सॉस ऐसे ही पड़ी रहती है। तो चलिए एक सॉस को कट कर लेते हैं, इस तरह से कट कर लीजिए। और जो हमारे पूजा के बर्तन होते हैं जो कॉपर के होते हैं, आप उन्हें इनसे साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने अपनी प्लेट ले ली है, इसके ऊपर फैला लीजिए। फैलाने के बाद दो एक मिनट के लिए आप इसको रख दीजिए बस इस तरह से, फिर आपको इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। दो मिनट रखने के बाद किसी भी स्क्रब या नींबू के छिलके से आप इसको रगड़ दीजिए तो ये बहुत ही बढ़िया से चमक जाती है।
तो देखिए काफ़ी साफ़ हो गई है, मैं आपको धुल के दिखाती हूँ।
फिर आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए, तो देखिए इस तरह से आसानी से आप इसको साफ़ कर सकते हैं, सॉस का भी यूज हो जाएगा और हमारे बर्तन भी चमक जाएँगे। जब भी हम हनी लाते हैं तो डाउट होता है कि नकली तो नहीं है, तो आप इसको नकली और असली की कैसे पहचान करें। तो कोई भी हनी ले रहे हैं, अगर बाहर से खुला भी लेते हैं तो आप इनको इस तरह से पहचान कर सकते हैं हनी की। तो देखिए मैंने हनी ले लिया है, तो नॉर्मल हनी है जो मेरे घर में यूज होता है। तो एक टिश्यू पेपर लीजिए, टिश्यू पेपर के बीच में थोड़ा सा हनी डाल दीजिए इस तरह से। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, बस थोड़ा सा ही डालना है और एक दो मिनट के लिए आप इसको छोड़ दीजिए इस तरह से। अगर हनी पूरा बाहर आएगा तो इसका मतलब है नकली हनी है ये, और अगर बाहर नहीं आता है, देखिए हल्का हल्का सा इसके ऊपर बस निशान आया है, तो ये असली असली हनी है। तो आप इस तरह से असली नकली हनी की पहचान कर सकते हैं। टिश्यू पेपर में बस थोड़ा सा डाल कर देखिए और चेक कर लीजिए। अक्सर गर्मियों में फ्रेंड्स ये प्रॉब्लम आती है कि फ्रिज में जगह नहीं रहती, तो आप क्या करें जिससे ज़्यादा जगह हमें मिल जाए फ्रिज में। तो देखिए मैंने एक बोतल ली है, बोतल को इस तरह से लंबाई में चाकू गर्म करके कट कर लिया है। इस तरह से कट कर लीजिए तो आप काफ़ी सारी बोतल को कट कर सकते हैं इस तरह से यूज में लेने के लिए। तो मैं इसमें रखने वाली हूँ टमाटर, तो इसमें आप टमाटर स्टोर करके फ्रिज में रख दीजिए। तो हमारी जो बड़ी बड़ी बास्केट हम रखते हैं ना टमाटर हरी मिर्ची वगैरह, तो उससे हमें जगह मिल जाएगी काफ़ी। इस तरह से बोतल ज़्यादा जगह भी नहीं लेती। आप इस तरह से जितने भी टमाटर रखने हैं बोतल के अंदर स्टोर करके रख दीजिए। तो देखिए बहुत ही स्पेस मिल जाएगा इससे और हमारे टमाटर भी एकदम फ्रेश रहेंगे। तो फ्रेंड्स आपको कौन सी टिप ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you for watching.